लगनों की राजकी बाली का ग्रह में एक लड़की के गर्वती होने का मामला सामने आया है यहां पर बाल ग्रह प्रिशासन लड़की पर जवरदस्ति गर्वत कराने के लिए दवाब बना रहा था मामले के सामने आते ही हरकंप मच किया बाल ग्रे की प्रभारी को ततकाल प्रभाव से सस्पेंट कर दिया गया है इसके बाद बाल सनरक्षन आयोग की टीम ने इस पूरे मामले की जांच की आयोग की अध्यक्ष जोही सिंग ने जब लड़की से अखेले में बाकी तो कई चौकाने वाले तथे सामने आए इस पूरे मामले पर बाल ग्रे की प्रभारी रुपिंद्र कौर को ततकाल प्रभाव से सस्पेंट कर दिया गया साथी आयोग की अध्यक्ष जोही सिंग ने इस मामले में कड़ी से कड़ी कारवाई करने की बाद की सम्वेदर जील मामला है एक शिकायत बाल संडरक्षन आयोग को मिली थी और उसी शिकायत के तहत हम लोग बाली का संडरक्षन गये मोती नगर गये थे लड़की से भी बात चीत हुई रात में और वहाँ पर अधिक शिका से भी बात हुई रिपोर्ट्स भी देखी गई बेजी जा रही थी इस लड़की के लिए हम लोगों ने बिलकुल रोग दिया है हम लोगों ने एक लिखित उनको क्वेश्टनेर जारी किया है जिस पर ओफिशली वो सारे रेकॉर्ड सत्याप्रित करके और अपने सारे जवाब आज हम लोगों को देंगे दरसल गर्वती हुई लड़की शहर के बाहर के कॉलेज में पढ़ती थी और अकेले में ही पढ़ने जाती थी जबकि उसे कॉलेज छोड़ने और लाने किस दिम्मेदारी बाल ग्रे प्रसाशन ने किसी भी करमचारी को नहीं दी शुरुआती जाच में ये भी पता चला कि उसके सम्मन्द वही काम करने वाली एक महिला करमचारी के बेटे से हैं बाल आयो की टीम ने जब कई करमचारी और आरोपी लड़के से पूछताच की तो सामने आया कि लड़का लड़की एक दूसरे से प्यार करते हैं दोनों शादी भी करना चाहती ही लेकिन बाल ग्रे की अधिक्षी का बिना शादी के ही दोनों को एक साथ बाहर भेजने की कोशिच कर रही थी पिलहाल आयो की टीम इस पूरे मामले की जाच में जुटी है लगनों से हफीज एहमद की रिपोर्ट